देखिए गाइस, आज यम्मी टेस्टी हेल्दी हम लाए हैं हलवे की रेसिपी। ना सूजी है ना आटा है, और देखिए कि किस चीज़ का यम्मी टेस्टी सा हलवा है कि आप विश्वास नहीं करेंगे कि इस चीज़ का हलवा भी बन सकता है। तो चलिए देखते हैं कि हम कैसे ये हलवा बनाते हैं। और बच्चे तो बिल्कुल, जो बच्चे ये चीज़ नहीं खाते हैं जिस चीज़ का हम हलवा बना रहे हैं, मगर इस तरह से आप बना करके बच्चों को देंगे ना तो बच्चे फटाफट खाएंगे। तो चलिए देखते हैं। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस आज हम बनाने जा रहे हैं अपना दलिए का हलवा, जो कि आप लोगों ने नहीं सुना होगा, नहीं देखा होगा। तो आज हम इस दलिए का हलवा बनाएंगे, इतना टेस्टी, इतना यम्मी कि बच्चे बिल्कुल मांग मांग कर खाएंगे। और क्योंकि इस समय गर्मी का मौसम है, मन नहीं होता ज़्यादा देर किचन में खड़े होने का, तो ये बहुत आराम से रेसिपी बना सकते हैं और हेल्दी भी है और टेस्टी भी। तो चलिए देखते हैं। ये हमने रख लिया है अपना पैन, इसमें डाल देंगे दो स्पून घी। देखिए, आप अगर डाइट के हिसाब से बना रहे हैं तो आप घी थोड़ा सा कम भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मगर घी हलवा और घी वगैरह में ज़्यादा अच्छा लगता है, इस वजह से हमने घी दो स्पून ले लिया है। तो देखिए, एक कटोरी ले ली थी अपने दलिया, जिसको हमने भून लिया है घी में डालते हुए। और ये देखिए, मोती जैसा दाना, एक एक मोती जैसा दाना एकदम खिल करके आया है। तो ये भुन चुका है, कलर टेक्सचर आप देख ही रहे हैं। और अब इसमें हमने डाल दिया नारियल कटा हुआ, ड्राई फ्रूट आप और भी डाल सकते हैं, जो भी आप डालना चाहें। तो इसको भी एक मिनट हम भून लेंगे। तो ये देख सकते हैं, इस तरह से हम भूनेंगे। और अब देखिए हमें क्या करना है आगे चल कर के। तो इसमें हम जितना दलिया लिया था उसका तीन गुना हम पानी ऐड करेंगे। तो आप देख सकते हैं तीन गुना पानी यानी तीन कटोरी पानी, क्योंकि एक कटोरी दलिया लिया था। तो ये रेशियो आप ध्यान रखें। बट हाँ, एक बात और है, दलिया बड़ी है, मोटे दाने की है या पतले दाने की है, ये भी थोड़ा सा डिपेंड करता है आपके दलिया पर। बट जितना दलिया आप लें उतना उसका तीन गुना पानी आपको लेना ही लेना है। और ये देखिए, जितनी दलिया थी हमारी उतना ही हमने चीनी ले लिया है, यानी एक कटोरी दलिया, एक कटोरी चीनी, तीन कटोरी पानी। तो ये देख सकते हैं इस तरह से। अब हम इसको देखिए बॉयल करने लगे हैं, अच्छे से कुक होने लगा है। तो क्या करेंगे, इसको हम ढक करके कुक कर लेंगे। ठीक है, अभी हम हाई फ्लेम पर कुक कर रहे हैं, मगर ये ध्यान रखें कि हमारी दलिया बॉयल होकर बाहर ना आ जाए। तो देखिए लगभग लगभग दो मिनट हो चुका है कुक होते हुए दलिए को। तो ये देखिए लगभग लगभग पानी भी कम होने लगा है हमारा इसका। तो अब हम क्या करेंगे, दो मिनट के बाद थोड़ा सा फ्लेम को धीमा कर देंगे। ये देखिए इस तरह से हम देखिए दलिया।
तो ये एक तरह से देखा जाए सिक्सटी परसेंट कुक हो चुकी है। तो अब हम क्या करेंगे, फ्लेम को बिल्कुल कर देंगे लो मीडियम, लो मीडियम बिल्कुल कर देंगे फ्लेम, जिससे कि हमारी दलिया अच्छे से अंदर तक कुक होगी और उसका दाना दाना भी बरकरार रहेगा। क्योंकि दलिया क्योंकि हलवा हम बना रहे हैं तो हलवा में दाने वगैरह होते हैं तो अच्छा लगता है। और आप अगर हाई फ्लेम पर बनाएंगे ना तो इसका पानी जल्दी से जल जाएगा और दलिया हमारी कुक नहीं होगी। इसलिए fifty percent sixty percent cook हो जाने के बाद में हम दलिया को धीमा कर देंगे, बिल्कुल धीमी फ्लेम पर बनाना बनाएंगे, ठीक है। तो देखिए दो मिनट हाई फ्लेम पर, फिर दो मिनट स्लो फ्लेम पर। तो ये देखिए चलाते हुए इसको हम बीच बीच में चलाते रहेंगे क्योंकि हमारा इसमें पानी कम होने लगा है तो ये तली में लग जाएगा, इस वजह से इसको हम देखिए इस तरह से स्टर करते रहेंगे। तो देखिए दलिया हमारी बन चुकी है लगभग लगभग। तो इसको अब क्या करेंगे, देखिए आपको इलायची पाउडर अच्छा लगता हो तो इस जगह पर इलायची पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। हमारे बच्चे नहीं खाते हैं तो इस वजह से हम नहीं ऐड कर रहे हैं। तो इसी तरह से बन गया है। थोड़ा सा लिक्विड ही हमको अच्छा लगता है, मतलब बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं, बहुत ज़्यादा लूज़ नहीं, इस तरह से हलवा अच्छा लगता है। तो इसको हम करेंगे सर्व। इसमें दो स्पून घी और ऊपर से डालेंगे, जिससे कि इसमें हमारे हलवे में एक चमक एक चमक आ जाए और साइन आ जाए। तो ये देखिए इस तरह से हम स्पून में घी डालते हुए मिक्स कर देंगे और फिर करेंगे सर्व। ये हलवा ना बच्चे बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाले हैं, एकदम उंगलियां चाट चाट कर खाएंगे ना। और एक बात गाइस बताएं, अगर आप इस हलवे को ठंडा करके खाएंगे तो ये थोड़ा सा थिक हो जाएगा, तो कोशिश ये करें कि उसको गर्मा गर्म सर्व करें तो वो ज़्यादा टेस्टी लगता है। ठंडा होने के बाद भी टेस्टी लगता है, ऐसा नहीं है कि टेस्टी नहीं लगता है, मगर थोड़ा सा जमने की कंसिस्टेंसी हो जाती है हमारे हलवे की। तो देखिए आप देख सकते हैं इसका दाना दाना एकदम मोती जैसा दिख रहा है आपको, एकदम से टेस्टी और यम्मी लग रहा है देखने में। तो अगर हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर, और अपने बच्चों को इस तरह का हेल्दी खाना बना करके खिलाइए और हमारी वीडियो फुल वॉच करिए। Thank you. फिर मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ।